नमस्कार, मैं Anju Sharma आपके सामने उपस्थित हूँ Yamraj Ki Disha नामक कविता लेकर। इस कविता के कवि हैं श्री चंद्रकांत देवताले। देवताले जी का जन्म 1936 में मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के जौलखेड़ा नामक गांव में हुआ। इनकी शिक्षा दीक्षा इंदौर से हुई। पीएचडी की डिग्री इन्होंने सागर विश्वविद्यालय से प्राप्त की। पढ़ाई में इनकी काफ़ी रुचि थी। इनकी मृत्यु 2017 में हो गई। इनकी प्रमुख कृतियों में लकड़बग्घा हंस रहा है, दीवारों पर खून से, नहीं लिख सकता माँ पर कविता और पत्थर की बेंच इत्यादि हैं। रचनाओं की भाषा बहुत ही पारदर्शी है और इनकी रचनाओं में प्रमुख रूप से गांव, कस्बों और नगर के निम्न वर्ग के जीवन का वर्णन मिलता है। अपनी रचनाओं में इन्होंने वर्तमान समाज के प्रति बहुत आक्रोश दिखाया है। आक्रोश ही नहीं, साथ-साथ मानवीय करुणा भी है। अपनी कविता Yamraj Ki Disha, इसमें कवि ने बताया है कि किस प्रकार आजकल प्रत्येक मानव जो है संकटों से घिरा हुआ है। सभ्यता के विकास के खतरनाक दिशा की ओर उसने इशारा किया है कि इंसान चारों तरफ से सुरक्षित नहीं है, कहीं पर भी हर तरफ संकट ही संकट है। और कवि ने अपनी माँ को याद करते हुए बताया कि मेरी माँ कहा करती थी कि दक्षिण दिशा की तरफ पैर करके सोना अच्छी बात नहीं है, क्योंकि वो यमराज की दिशा है। उसके बाद कवि जहाँ कहीं भी गया, जीवन पर्यंत कभी भी उसने दक्षिण दिशा की ओर पांव नहीं किए। लेकिन आज के समय में कवि को लगता है कि आज हर दिशा जो है वो दक्षिण दिशा बन चुकी है, क्योंकि इस कविता में दक्षिण दिशा जो है वो प्रतीक है आतंक का, अनीति, भ्रष्टाचार, भय इत्यादि का। तो कवि को लगता है कि ये सभी बातें चारों तरफ व्याप्त हैं। कवि प्रत्येक दिशा को दक्षिण दिशा मान रहा है, उसके अनुसार हर दिशा ही दक्षिण दिशा हो चुकी है। कवि को माँ ने क्या-क्या समझाया था, इसके बारे में हम अधिक विस्तार से जानेंगे हमारी इस कविता की व्याख्या में अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।